निलो खेडी के बर्थल गाउं में 18 एकड पंचायती जमीन पर गुशाला बनाने को लेकर दो गुटों में खुनी संगर शुगया जिन में दोनों गुटों के 5 लोगों को गंभीर चोट आई है जबकि गाउं की सरपंच समर्थ गुट के तीन लोगों और दूसरे पक्ष के दो लोगों को गंभीर चोट आई है सूचना मिलने पर पुलिस ने गाउं में पहुंचकर घायलों को निलो खेडी के नागरिक अस्पताल में भरती करवाया डॉक्टर ने प्रात्मिक उपचार करने के बाद उनकी नाजुक स्थेती को देखकर करनाल कलपना चावला मेडिकल कॉलेज में रैफर कर दिया मामला जमीनी विवाद से जुड़ा हुआ है सरपंच समर्थकों ने गाउं के 18 एकड पंचायत की जमीन पर कबजा क्या हुआ है जबकि दूसरा गुट सरपंच पर दबाव डाल कर उस जमीन पर गौशाला बनाना चाहते हैं ताकि सरपंच समर्थकों से पंचायती जमीन का कबजा छूट सके फिलहाल पुलिस इस मामले पर चुप है डॉक्टर संजे बंसल ने बताया कि गौशाला निर्मान को लेकर जगडे में पांच लोग खायल हुए है जिनको प्रारत्मिक उप्चार के बाद करनाल जैफर कर दिया खया के जो संचाल अगाई इसको नपावरोब्टर निजरा कि उन्हां करें कितनी चोड लगे आव लोगो जोट के मेरे चाच्चे ताहु सारे मरे पड़े मुष अर्या इसमें मैडिकर क्राने के लिए मारे को जगाने मिली ना याँ भी राफर निया कुर्षेत के वाभी मनोया अर्याम इमना अब चंडिकर जाना पड़े आपर क्राता है डाक्टर साब से चंडिकर लिए कनाल वो राइव रोरे जान वूज को रहे लिए कोई किसका चोट निया जापने मारे यो कुछी मारे ओ आपस में जगड़ा होगे गोशाला पॉलने कि विबाद में तो उसमें जगड़ा होगे तो उसमें अधरपंच की पाटी के तीन आदमी योज़ इंजड थे उनको फ़स्टेड दे के करनाल रैफर कर दिया और दू अभी एपोजित पाटी के अभी आया है हमारे पस उनको फ़स्टेड दे रहा है ज़्यादा चोटे हैं डॉक साविरोगों क। केली पार्टी को भी चोटे की सिर में काफी और इसको भी है